दोस्तों, कभी खाई है आपने फूलों की सब्जी? सुन के बड़ा अटपटा सा लग रहा होगा कि फूलों की भी कोई सब्जी बनती है, लेकिन हाँ दोस्तों, फूलों से सब्जी बनती है और यकीन मानिए काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए हम रेसिपी शुरू करते हैं। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सहजन के फूलों से बनने वाली सब्जी। यहाँ पे मैंने इस तरीके से जो मार्केट में sehjan ke phool मिलते हैं उन्हें लिया है। मैंने आधा किलो sehjan ke phool लिए, उसे डंठल से अलग कर लिया। सारी स्टेम्स आपने फेंक देनी है और इस तरीके से फ्लावर्स को कलेक्ट करना है और जो फ्लावर्स ओपन होते हैं उन्हें भी हम हटा देंगे, नहीं तो सब्जी में कड़वापन आ जाएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे सहजन के फ्लावर्स को इस तरीके से एक बड़े बाउल में डाला और खूब सारा पानी डाला। अब आप देख सकते हैं जो इसकी डंठलें हैं, जो पतली पतली डंठलें हमसे छूट जाती हैं वो नीचे बैठ गई हैं और जो फ्लावर्स हैं वो ऊपर फ्लोट कर रहे हैं। तो इस तरीके से हम इससे बची हुई डंठलें भी अलग कर लेंगे और चार से पाँच बार मैं इसे इस तरीके से धो लूँगी। तकरीबन चार से पाँच बार हमें अच्छे से एक बड़े बर्तन में पानी भर के इसे धोना है ताकि इसमें एक भी डंठल बाकी ना रहे। अगर ये डंठल आपकी सब्जी में आ गई तो सब्जी कड़वी बनेगी। सहजन के फ्लावर्स को मैंने अच्छे से धो लिया है और अब इसे डाल रही हूँ कुकर में। दोस्तों, जो फ्लावर्स ओपन होंगे उन्हें भी आपने निकाल, तो ओपन फ्लावर्स और स्टेम्स हमें ज़रूर निकालनी है। अब मैं इसमें डालूंगी आधा कटोरी पानी और आधा चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें और कुकर का ढक्कन बंद करके इसे हाई फ्लेम पे पाँच से छः सीटियाँ लगवाऊंगी। फिर इसे लो फ्लेम पे पाँच मिनट तक रहने दूंगी। उसके बाद हम कुकर खोलेंगे नहीं, इसे खुद ब खुद डीप्रेशराइज होने देंगे। तो चलिए हम वेट करते हैं। जब तक sehjan ke phool बॉयल होते हैं तब तक हम यहाँ पे उसका तड़का बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिए कढ़ाई, इसमें डालूंगी दो कड़छी सरसों का तेल और तेल को स्मोकिंग पॉइंट तक गर्म करूंगी। आप रिफाइंड oil में भी सब्जी बना सकते हो दोस्तों। तेल स्मोकिंग पॉइंट तक गर्म हो गया था, फिर मैंने उसे थोड़ा सा ठंडा किया और अब इसमें डाली है दो पॉड क्रश की हुई लहसुन, तकरीबन एक tbsp. ये देखिए लहसुन अब हल्की गोल्डन हो गई है। तो बस इसी टाइम पे हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए प्याज। तो यहाँ पे मैंने पांच बिल्कुल बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं और उसे बिल्कुल बारीक काट लिया है। अब हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। प्याज को हमें डार्क ब्राउन नहीं करना है, नहीं तो सब्जी कड़वी हो जाएगी। हमें यहाँ पे प्याज को बस हल्का सुनहरा करना है। जब तक प्याज गोल्डन होता है हम देख लेते हैं फ्लावर्स बॉयल हो गए हैं। तो ये देखिए हमारे फ्लावर्स बिल्कुल अच्छे से बॉयल हो गए हैं। मैंने इन्हें निकाल लिया है एक बाउल में। अब हमें इसकी क्लीनिंग करनी है, क्योंकि फ्लावर्स दोस्तों थोड़े कड़वे होते हैं तो इनका कड़वापन हमें हटाना है। तो वापस से मैं इसे दो से तीन बार पानी से अच्छे से धोऊंगी और इस तरीके से इसे स्क्वीज़ आउट करूंगी। इसमें से एक्स्ट्रा वाटर निकाल देना है ताकि इसमें जो भी कड़वापन है वो निकल जाए। और इसी प्रोसेस को हम दो बार और रिपीट करेंगे, मतलब टोटल तीन बार हमें बॉयल होने के बाद भी इसे धो लेना है ताकि इसका सारा कड़वापन निकल जाए और फिर सब्जी खाने में काफ़ी टेस्टी लगे।
अगर आप इसे नहीं धोगे तो सब्जी बहुत ही ज़्यादा कड़वी बनेगी और आप उसे नहीं खा पाओगे। ये देखिए, प्याज अब लाइट गोल्डन हो गया है। बस इससे ज़्यादा हम यहाँ पे प्याज को कुक नहीं करेंगे। आप कलर ध्यान से देख लें। जैसे ही प्याज हल्का सुनहरा हो जाए उसी टाइम पे हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटे हुए टमाटर। ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने छः बड़े साइज़ के टमाटर लिए और साथ ही पांच हरी मिर्च ली, उन्हें बिल्कुल बारीक काटा है। और अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। नमक हमने sehjan ke phool को बॉईल करते टाइम भी डाला है, तो अब मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाला, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे पकने देंगे लो फ्लेम पे जब तक ये मसाला अच्छे से oil रिलीज़ नहीं कर देता। ये देखिए, जो भी हमने oil डाला था वो अब सरफेस पे आ गया है। तो अब यहाँ पे मैंने इसमें डाल दी आधी कटोरी बारीक कटी हुई हरा धनिया और आधा कटोरी बारीक कटी हरी लहसुन, साथ ही दो बड़े चम्मच बारीक कटी मेथी। और इसी के साथ यहाँ पे डाला है जो sehjan ke phool हमने बॉईल करके निचोड़ के रखे थे वो। और अब इसे इस तरीके से अच्छे से क्रश करते जाऊंगी। फ्लेम मैंने रखी है लो। दोस्तों, sehjan ke phool में हरी लहसुन, हरा धनिया और मेथी का काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, लेकिन दोस्तों मेथी आपने ज़्यादा नहीं डालनी है, दो से तीन बड़े चम्मच मेथी काफ़ी है। अगर आपने ज़्यादा मेथी डाल दी तो भी सब्ज़ी कड़वी हो जाएगी, क्योंकि मेथी में भी थोड़ा कड़वापन होता है। अब यहाँ पे मैंने एक कड़छी पानी डाला है और अब इसे अच्छे से करछी के बैक साइड से मैश करती जाऊंगी ताकि सभी चीज़ें आपस में अच्छे से बाइंड हो जाए और यहाँ पे हमारी सब्ज़ी बनके रेडी हो जाए। ये देखिए, सभी चीज़ें आप देख सकते हो कितने अच्छे से आपस में बाइंड हो गई है। ऐसे ही दोस्तों आपको भी इसे बिल्कुल अच्छे से मैश करना है ताकि सभी चीज़ें आपस में अच्छे से बाइंड हो जाए, तभी सब्जी अच्छी लगेगी। ये देखिए, अब जो ये सब्जी है इसने अच्छे से oil रिलीज़ भी कर दिया है और ये नीचे थोड़ी-थोड़ी लग भी रही है। तो सब्जी बन के तैयार है। फ्लेम को मैंने ऑफ किया है और अब आपको दिखाती हूँ सब्जी को सर्व करके। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है दोस्तों। और दोस्तों ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप कोई फूल की सब्जी खा रहे हो, लेकिन रियल में ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है दोस्तों। आपको सुन के ज़रूर अजीब लग रहा होगा कि फ्लावर की सब्जी कैसी बनेगी, लेकिन एक बार आप इसे ट्राई ज़रूर करें। आप इसे हर विंटर में बना के ज़रूर खाओगे। और ये जो सहजन है ये हमारी आँखों के लिए और इम्यूनिटी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, तो इस रेसिपी को ट्राई करना तो बनता है।